हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका deep gk guruji चैनल पर। तो जैसा कि दोस्तों हमने पिछली क्लास में आपकी पंच जगत अवधारणा के बारे में पढ़ा था, फाइव किंगडम थ्योरी के बारे में। तो हमने आपके फाइव किंगडम थ्योरी में मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंजाई, एनिमिलिया और प्लांटी जगत के बारे में बहुत ही शानदार और इजी लैंग्वेज में हमने आपको फाइव किंगडम थ्योरी थी जो कंप्लीट करवाई थी। और उसके बाद हमने देखा था आपकी जंतुओं के वर्गीकरण के आधार को। तो नंबर एक पर पढ़ा था हमने सम्मति के आधार पर और नंबर दो पर पढ़ा था आपके संगठन की कोटि के आधार पर। तो हमने जंतुओं के वर्गीकरण के आधार पर आपके दो टॉपिक कंप्लीट कर लिए थे, समिति के आधार पर और आपके संगठन की कोटि के आधार पर। तो आज की क्लास में हम बात करेंगे आपके नंबर तीन पर आएगा आपका देह गुहा के आधार पर, और इसके बाद हम करेंगे आपके खंडीभवन की चर्चा। तो पहले हम करेंगे आपकी देह गुहा की चर्चा और उसके बाद हम करेंगे आपके खंडीभवन के ऊपर चर्चा। तो दोस्तों चलिए आज क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको Bsc 1st year zoology, botany और केमिस्ट्री के आपको संपूर्ण क्लासेज आपको फ्री में प्रोवाइड करवाई जा रही है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करेंगे। तो चलिए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो आपकी देह गुहा में आपको दिखाया गया है कि आपके भ्रूण परिवर्तन के दौरान आपकी ब्लास्टोला अवस्था का आपका निर्माण होता है। जब आपको जूलॉजी का पेपर थर्ड हम करवाएंगे तो उसमें आपकी भ्रूण परिवर्तन के दौरान आपकी जो भी अवस्थाओं का निर्माण होता है उन अवस्थाओं के बारे में एक एक करके शानदार लैंग्वेज में हम आपको पढ़ेंगे। तो इस समय हम आपके वर्गीकरण के आधार पर पढ़ रहे हैं, तो आपको सिर्फ अवस्थाएं हैं उनको याद रखना है। तो आपके भ्रूण परिवर्तन के दौरान जो आपकी ब्लास्टुला अवस्था होती है, जिसमें आपकी एक गुहा का निर्माण होता है ब्लास्टुला परावस्था के दौरान, जिसे हम कोरक गुहा के नाम से जानते हैं। लेकिन जब आपकी गैस्ट्रुला का निर्माण के समय आपकी कोरक गुहा के स्थान पर एक अन्य गुहा का निर्माण होता है जिसे हम आधांतर गुहा कहते हैं। तो आपकी ब्लास्टुला अवस्था के दौरान तो आपकी एक गुहा का निर्माण होता है जिसे हम कोरक गुहा कहते हैं, लेकिन आपकी गैस्ट्रुला निर्माण के समय कोरक गुहा के स्थान पर आपके आधांतर गुहा का निर्माण होता है। अतः इस आपकी आधांतर गुहा के आधार पर आपकी देह गुहा को तीन भागों में विभक्त किया गया था। तो नंबर एक पर है आपका अगुह्य। तो अगुह्य में आपका क्या हो जाएगा कि जिन प्राणियों में आपकी आधांतर गुहा के स्थानांतर गुहा में आपकी मीजोगोलिया द्वारा भरी होती है, जैसे कि आप डायग्राम में देख सकते हैं कि आपकी आधांतर गुहा है जो आपकी मीजोगोलिया द्वारा भरी हुई होती है, तो इस प्रकार के प्राणी आपके अगुह्य प्राणी कहलाते हैं। तो इसमें आपका एग्जाम्पल हो जाएगा प्लेंटी हेलमंथीज। तो देह गुहा में आप याद रखेंगे कि आपकी ब्लास्टुला परावस्था के दौरान पाए जाने वाले आपकी गुहा को तो कहते हैं हम कोरक गुहा, और आपकी गैस्ट्रुला निर्माण के समय आपकी कोरक गुहा के स्थान पर आपकी आधांतर गुहा का निर्माण हो जाता है। तो इस आधांतर गुहा के आधार पर आपकी देह गुहा को तीन भागों में विभक्त किया गया था। तो नंबर एक पर आपकी अगुह्य है। तो अगुह्य में आपका क्या हो जाएगा कि जिन प्राणियों में आधांतर गुहा आपकी मीजोगोलिया द्वारा भरी होती है तो इस प्रकार के प्राणियों को आपके अगुह्य प्राणी कहते हैं। और इसका आपका एग्जाम्पल हो जाएगा प्लेंटी हेलमंथीज। जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं कि आपकी आधांतर गुहा है जो मीजोगोलिया नामक द्रव से भरी हुई है। तो, तो नंबर दो पर है आपका कूटगुह्य। कूटगुह्य में क्या हो जाएगा कि कुछ प्राणियों में आधांतर गुहा पाई जाती है, जैसा कि हमने थोड़ी देर पहले ही चर्चा की थी कि आपकी गैस्ट्रुला के निर्माण के समय आधांतर आधांतर गुहा का निर्माण होता है कोरक गुहा के स्थान पर। तो कुछ प्राणियों में आपकी आधांतर गुहा पाई जाती है, लेकिन इस गुहा के बीच बीच में आपको मीजोडर्म पाई जाती है। तो आपकी जो गुहा है जो सतत रूप में नए होकर आपकी खंडों के रूप में पाई जाती है। तो जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं कि आपकी गुहा है जो सतत रूप से नए होकर खंडों के में पाई जाती है। तो ऐसे प्राणियों को अपने कूटगुह्य कहा जाता है। तो इस प्रकार की गुहा को आपकी कूटगुह्य गुहा कहा जाता है। तो आपकी जो मीजोगोलिया है जो आप देख सकते हैं कि आपकी जो गुहा है जो आपकी खंडों में विभक्त है, न कि आपके सतत रूप में है। तो आपकी गुहा है जो सतत रूप में न होकर खंडों के रूप में विभक्त होती है। तो इस ऐसे प्राणियों को हम कूटगुह्य कहा जाता है। इसका आपका एग्जाम्पल हो जाएगा एस की हेलमंथीज। तो जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं कि आपकी ये हो जाएगी आपकी एक्टोडर्म, ये हो जाएगी आपकी एंडोडर्म, और जो आपकी मीजोगोलिया है जो गुहा के अंदर आपकी खंडों के रूप में विभक्त है। तो नंबर तीन पर है आपका वास्तविक देह गुहे। तो वास्तविक देह गुहा में क्या हो जाएगा, कुछ प्राणियों की देह गुहा सतत रूप में पाई जाती है तथा इस गुहा के दोनों ओर आपके मीजोडर्म देखने को मिलेंगे। तो आपकी जो देह गुहा है वो आपके सतत रूप में आपको देखने को मिलेगी और आपकी इस गुहा के आपको दोनों ओर है जो आपको मीजोडर्म देखने को मिलेंगे। इस प्रकार के प्राणी को आपके वास्तविक देह गुहा प्राणी कहलाते हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं डायग्राम में कि आप में गुहा के दोनों ओर आपको मीजोडर्म देखने को मिलेंगे। तो इसके आपके एग्जाम्पल हो जाएंगे आपके एनालिडा, ऑर्थोपोडा, मोलस्को, इकाइनोडर्मेटा, हेमिकोडेटा, वह आपके सभी कोडेट जंतु हो जाएंगे इसके एग्जाम्पल। और आप में देह गुहा के परिवर्तन पर आधार पर आपका जो वर्गीकरण है उसमें आपकी वास्तविक देह गुहा प्राणियों को पुनः आपके दो भागों में डिवाइड किया हुआ है। तो नंबर एक पर हो जाएगा आपका दीर्घगुहिक और आपके नंबर दो पर है आपका आंतर्गुहिक। नंबर एक पर है आपका दीर्घगुहिक। दीर्घगुहिक में क्या होता है कि इस प्रकार के प्राणियों की आपकी देह गुहा है का परिवर्तन है जो आपका फोर डी सेल टीलोब्लास्ट से होता है, अर्थात इसमें आपकी एंडोडर्म के समीप आपके दो टीलोब्लास्ट कोशिकाएं पाई जाती है। जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं कि आपकी एंडोडर्म के समीप आपको दो फोर डी सेल टीलोब्लास्ट देखने को मिलेंगी, जो अपने आकार में वृद्धि करने के पश्चात अपने मध्य भाग से फट जाती हैं। इस प्रकार अनेक मध्य भाग में से एक सतत देह गुहा का निर्माण हो जाता है। इस प्रकार के प्राणी आपके दीर्घगुहिक प्राणी कहलाते हैं। तो इसमें आपके एग्जाम्पल हो जाएंगे आपके एनालिडा, ऑर्थोपोडा, मोलस्का। तो जैसा कि आप डायग्राम से समझ सकते हैं कि आपकी एंडोडर्म के समीप आपको दो फोर डी सेल टीलोब्लास्ट देखने को मिलेंगी। ये सबसे पहले अपने आकार में वृद्धि करके मध्य भाग में से फट जाती हैं और मध्य भाग में से फटने के बाद एक सतत देह गुहा का निर्माण करती हैं। तो इस प्रकार के प्राणी आपके दीर्घगुहिक प्राणी कहलाते हैं। तो एग्जाम्पल हो जाएंगे इसके आपके एनालिडा, ऑर्थोपोडा और मोलस्का। नंबर दो की बात करते हैं हम आंतर्गुहिक की। तो आंतर्गुहिक में हो जाएगा आपके कुछ प्राणियों में देह गुहा का परिवर्तन आपके एंडोडर्म में होता है और इनके एंडोडर्म पार्श्व भाग से फूलकर आपका पाउच बना पाउच का निर्माण कर लेती है और आपके दोनों पाउच है जो पूर्ण वृद्धि करने के पश्चात एंडोडर्म से आपके अलग हो जाएंगे।
आंतर्गुहिक में आपका क्या हो जाएगा, कुछ प्राणियों में देह गुहा का परिवर्तन है जो आपके एंडोडर्म से होता है। वहाँ आप देख रहे थे कि यहाँ भी आपके एंडोडर्म से फोर डी सेल टीलोब्लास्ट से हो रहा था और यहाँ आपके एंडोडर्म से हो रहा है और एंडोडर्म के पार्श्व भाग से फूल कर एक पाउच का निर्माण कर लेती है और आपके दोनों पाउच है जो पूर्ण वृद्धि करने के पश्चात एंडोडर्म से आपके अलग हो जाएंगे। पहले आपके पश्चिम भाग से एंडोडर्म फूल कर आपका एक पाउच का निर्माण कर लेता है और दोनों पाउच आपके पूर्ण वृद्धि करने के पश्चात आपके एंडोडर्म से अलग हो जाते हैं। अतः इस प्रकार मीजोडर्म के मध्य भाग से एक वास्तविक गुहा का निर्माण हो जाता है। इस प्रकार के जंतु को आपके आंतर्गुहिक जंतु कहते हैं। तो इसमें आपका एग्जाम्पल हो जाएगा आपकी इकाइनोडर्मेटा और सभी कॉर्डेट जंतु। तो जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं कि ये आपकी एक्टोडर्म हो जाएगी, ये आपकी एंडोडर्म हो जाएगी। एंडोडर्म का आपका पार्श्व भाग फूलकर है जो एक पाउच का निर्माण कर लेता है और आपके दोनों पाउच है जो फूलकर अपने वृद्धि करने के पश्चात आपके एंडोडर्म से अलग हो जाते हैं और आपकी एक वास्तविक देह गुहा का निर्माण कर लेते हैं, जिसे हम आंतर्गुहिक जंतु या आंतर्गुहिक कहते हैं। और इस प्रकार के जंतुओं को आपको आंतर्गुहिक जंतु कहलाते हैं। और इसके आपके एग्जाम्पल हो जाएंगे इकाइनोडर्मेटा और आपके सभी कॉर्डेट जंतु। आपका नेक्स्ट टॉपिक आता है खंडीभवन। तो खंडीभवन से आप सीधा सा याद रखेंगे कि जंतु का शरीर खंडों में बटा होना आपके खंडीभवन कहलाता है। तो आपने कुछ जंतु अपने आसपास भी देखे होंगे जिनका शरीर आपके खंडों में बटा रहता है, तो उसे हम खंडीभवन कहते हैं। तो जंतुओं का शरीर खंडों में बटा हुआ नहीं खंडीभवन कहलाता है। तथा जंतुओं में आपका खंडीभवन दो प्रकार का होता है, एक होता है आपका सतही खंडीभवन और एक होता है आपका विखंडन। तो नंबर एक पर बात करते हैं हम सतही खंडीभवन की। तो इस प्रकार के खंडीभवन में जंतु के केवल बाहरी भाग पर ही आपको खंड देखने को मिलेंगे। तो जैसा कि आप डायग्राम देख सकते हैं कि आपको जंतु के बाहरी भाग पर ही आपको खंड देखने को मिलेंगे। इसके आंतरिक भागों में आपको किसी भी प्रकार के खंड देखने को नहीं मिलेंगे। इस प्रकार के खंडीभवन को आपको सतही खंडीभवन कहते हैं। तो जैसा कि आप डायग्राम से समझ सकते हैं कि आपके जंतु के शरीर पर आपको बाहरी भाग में ये खंड देखने को मिलेंगे, आंतरिक भाग में आपको कोई भी खंड देखने को नहीं मिलेगा। इस प्रकार के खंडीभवन को आपके सतही खंडीभवन कहते हैं। नंबर दो पर है आपका विखंडन। इस प्रकार के खंडीभवन में जंतु का न केवल बाहरी भाग खंडों में पाया जाता है, बल्कि इनके अतिरिक्त आपको आंतरिक अंगों में भी खंड देखने को मिलेंगे। इस प्रकार के खंडीभवन आपका विखंडन कहलाता है और इसमें पाए जाने वाले खंडीभवन आपको स्पष्ट रूप से दिखाई देता है। तो इसमें आपका एग्जाम्पल हो जाएगा एनालिडा जंतु। जैसा कि आप डायग्राम में समझ सकते हैं कि आपके विखंडन में है जो जंतु के बाहरी भाग ही खंडों में नहीं है, आपके जो आंतरिक अंग है वो भी आपको खंडों में विभक्त देखिए स्पष्ट दिखाई देंगे। इसके बाद हम आपकी चर्चा करते हैं भ्रूणोद्भवन की। तो भ्रूणोद्भवन आपका क्या होता है कि जंतुओं ने भ्रूणीय विकास के दौरान विभिन्न अवस्थाओं के आधार पर जंतु को वर्गीकरण किया था, जो आपके निम्न है। नंबर एक पर आपका जनन स्तर, नंबर दो पर आपका विदलन और नंबर तीन पर आपका भ्रूणीय मुख की उत्पत्ति।
नंबर एक पर आपका जनन स्तर। भ्रूणीय विकास के दौरान विकसित होने वाली गैस्ट्रुला में पाए जाने वाले जनन स्तरों के आधार पर आपके जंतुओं को दो भागों में विभाजित किया था। तो नंबर एक पर था आपका द्विकोरकी, नंबर दो पर था आपका त्रिकोरकी। तो आपके जनन स्तर के आधार पर आपके जंतुओं को दो भागों में डिवाइड किया था। नंबर एक पर था आपका द्विकोरकी और नंबर दो पर था आपके त्रिकोरकी। तो द्विकोरकी में क्या होता है कि जिन प्राणियों में गैस्ट्रुला में केवल आपके एक्टोडर्म और एंडोडर्म नामक दो ही जनन स्तर पाए जाते हैं, जिन प्राणियों में आपकी गैस्ट्रुला अवस्था के दौरान आपको दो ही जनन स्तर देखने को मिलेंगे, तो उसे उन जंतुओं को तो कहते हैं हम द्विकोरकी। इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे आपके पोरीफेरा और आपके सिलेंटेट्रा। और त्रिकोरकी में क्या हो जाएगा, जिन प्राणियों में आपकी गैस्ट्रुला में जनन स्तर आपके तीन पाए जाते हैं उन्हें हम त्रिकोरकी कहा जाता है। और इनकी गैस्ट्रुला में आपको एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म नामक जनन स्तर पाए जाएंगे। आपके द्विकोरकी में मात्र आपको एक्टोडर्म और एंडोडर्म नामक जनन स्तर देखने को मिलेंगे, लेकिन आपको त्रिकोरकी में आपको एक्टोडर्म, एंडोडर्म के साथ साथ आपको मीजोडर्म जनन स्तर भी देखने को मिलेगा। इसके आपके एग्जाम्पल हो जाएंगे प्लेंटी हेलमेंथीज, एस के हेलमेंथीज, एलेनिडा और आपके मोलस्का। नंबर दो पर आपके बात करते हैं विदलन। विदलन के आधार पर आपके जंतुओं को दो भागों में वर्गीकृत किया गया था। एक था आपका अरीय विदलन और नंबर दो पर था आपका सर्पिल विदलन। तो विदलन के फलस्वरूप जब आपके आठ कोरक खंडों का निर्माण होता है तो आपके आठ कोरक खंड इस प्रकार उपस्थित होते हैं कि ऊपरी तल के चार कोरक खंड आपके निचली तल के चार कोरक खंड के ठीक ऊपर व्यवस्थित होते हैं तथा इनमें आपका अनिर्धारित विदलन पाया जाता है। अनिर्धारित विदलन क्या होता है कि कोरक खंडों का भविष्य पूर्व में निर्धारित नहीं होता है, इसलिए यदि किसी कोरक खंड को आपको हटा दिया जाए तो विकसित होने वाले भ्रूण में उस अंग का अभाव नहीं पाया जाता है, अर्थात जिसका निर्माण हटाया गया कोरक खंड करता है। यदि आपके कोरक खंड में से किसी एक कोरक खंड को हटा दिया जाए तो भ्रूण में आपके किसी भी अंग का अभाव नहीं होगा। तो यह आपके अनिर्धारित विदलन के आधार पर होता है। तो इसके आपके एग्जाम्पल हो जाएंगे स्पंज और इकाइनोडर्मेटा। नंबर दो पे आता है आपका सर्पिल विदलन। तो इस प्रकार के विदलन में आपके ऊपरी तल के कोरक खंड है जो निचले तल के कोरक खंड के ठीक ऊपर व्यवस्थित न होकर निचले तल के कोरक खंडों के गर्त में स्थित रहते हैं तथा इसमें आपका निर्धारित विदलन पाया जाता है। तो निर्धारित विदलन क्या रहेगा कि इसमें आपके प्रत्येक कोरक खंड का है जो भविष्य पूर्व में निर्धारित रहता है कि आपका कौन सा कोरक खंड भ्रूण के किस भाग का निर्माण कर देगा। तो यदि आपके किसी कोरक खंड को हटा दिया जाए तो विकसित होने वाले भ्रूण में उस अंग का अभाव आपके पाया जाएगा। तो इसमें आपका एग्जाम्पल हो जाएगा आपके प्रोस्ट्रोमिया जंतु, आपके इसमें एग्जाम्पल हो जाएगा। नंबर तीन पर आपका भ्रूणीय मुख की उत्पत्ति। तो गैस्ट्रुला में पाए जाने वाले ब्लास्टिक कोर या कोरक छिद्र के स्थान पर जिन प्राणियों में आपके मुख का निर्माण होता है और तो उन्हें तो हम प्रोटोस्टोमिया कहते हैं, और जिनमें आपके गुदा का निर्माण होता है जिन्हें हम ड्यूटेरोस्टोमिया कहते हैं। तो यह आपके लिए एग्जाम में इंपॉर्टेंट हो जाएगा। एक नंबर में आपको बहुत बार इसमें से क्वेश्चन पूछा जाता है कि आपकी प्रोटोस्टोमिया और ड्यूटेरोस्टोमिया किसे कहते हैं। तो गैस्ट्रुला में पाए जाने वाले ब्लास्टोपोर या कोरक छिद्र के स्थान पर आपके जिन प्राणियों में मुख का निर्माण होता है उन्हें तो हम प्रोटोस्टोमिया कहते हैं। इसके आपके एग्जाम्पल हो जाएंगे एनेलिडा, मोलस्का और आपके ऑर्थोपोडा।
और जिन प्राणियों में आपके ब्लास्टोपोर के स्थान पर आपके गुदा का निर्माण होता है, जिन्हें हम ड्यूटेरोस्टोमिया कहते हैं, तो इसके आपके एग्जाम्पल हो जाएंगे हेमिकोडेटा और आपके सभी कोडेट जंतु। तो आज की क्लास में इतना ही, आपको मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करेंगे, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको Bsc 1st year Zoology, Botany और केमिस्ट्री की आपको सभी क्लासें बिल्कुल आसान लैंग्वेज और बिल्कुल आसान नोट्स में आपको हम प्रोवाइड करवाएंगे। तो चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे ज़रूर प्रेस करें, क्योंकि हम आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। Thank you.